हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो मेरे सभी Defence भाई के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है और मैं सभी अपने Defence भाई को दिल से नमन करना चाहता हूँ जो कि इतने ज़्यादा मात्रा में जंतर मंतर आए और अपना protest को कायम रखे। तो देखिए, इसमें कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ बातें हैं जो कि आपके बीच मैं अभी शेयर करने वाला हूं, क्योंकि अभी जो आप लोग protest कर रहे हैं उसका कुछ तो परिणाम ज़रूर आना चाहिए। इतने मेहनत करके बहुत दूर दूर से बहुत सारे स्टूडेंट तो क्या किए हैं, राजस्थान से डायरेक्ट पैदल जंतर मंतर आए हुए हैं, तो उनके लिए यहाँ पे कुछ तो निष्कर्ष ज़रूर निकलना चाहिए। तो उसी के लिए मैं देखिए यहाँ पे कुछ अपडेट लाया हुआ हूँ और आज मेरे यूट्यूब चैनल में कुछ प्रॉब्लम आ गई है जिसके कारण से मैं अभी लाइव नहीं आ सकता हूँ और नहीं आ रहा हूँ, क्योंकि दो चार मिनट बस दस मिनट तक लाइव रहता हूँ, उसके बाद ऑटोमेटिक कट रहा है। तो इसी कारण से हमने सोचा कि जितने भी यहाँ पे अपडेट्स हैं वो सारे को लेकर हम एक वीडियो में आपके बीच अभी लाया हूँ। और ये इम्पोर्टेंट चीज़ है कि protest का क्या परिणाम। तो फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेंट है जो आप लोग protest यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है, उसका कुछ तो परिणाम ज़रूर आना चाहिए ना, क्योंकि आप लोग इतने मेहनत किए हुए हैं। तो वही मैं आपको इस वीडियो में अभी बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि Defence भाइयों के द्वारा जो aandolan चलाए गए हैं, आप सब जो भी देख रहे हैं ज़रूर सपोर्ट करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि जितने भी स्टूडेंट जो आ गए हैं protest में वो भी, वो तो मेरे साथ हैं ही, जो नहीं आए हुए हैं वो भी आप लोग कम से कम घर पे बैठे हुए सपोर्ट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि आपको छोटी से छोटी information आप तक सबसे पहले मिल सके। और आपसे ये रिक्वेस्ट है कि जो नहीं आए, अगर अभी भी आपको लगता है कि आ सकते हैं, जो, जो दिल्ली के आसपास हैं वो सभी ज़रूर आ जाइए। और सभी स्टूडेंट बहुत ही सफलतापूर्वक यहाँ पे aandolan कर रहे हैं, जो कि कुछ फ़ोटो हम यहाँ पे लिए हुए हैं आपको दिखा देते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे बताने वाले हैं कि लाइव प्रदर्शन जो air force, Navy और आर्मी सभी स्टूडेंट के द्वारा किया जा रहा है, उसका क्या परिणाम अभी तक मिला है, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो देखिए कुछ पहले देखिए जो फ़ोटो यहाँ पे है जो आपके बीच हम अभी यहाँ पे दिखा देना चाहते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सभी स्टूडेंट है जो बहुत उत्साह के साथ यहाँ पे आए हुए हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ट्रेनर भी यहाँ पे आए हुए हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही शांतिपूर्ण सभी स्टूडेंट यहाँ पे बैठे हुए हैं और जो उनकी मांग है उस मांग को शांतिपूर्ण वहाँ पे रखे हुए हैं। और ये बहुत ही अच्छी बात है कि इतने शांत से बैठ के अपनी मांग को रख रहे हैं। तो सरकार को भी इससे रिलेटेड ज़रूर कुछ ना कुछ निर्णय लेना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं केंद्र सरकार से हमारी मांगे, सेना भर्ती परीक्षा, सेना रैली शुरू की जाए, यहाँ पे airforce enrolment and result जारी करो। तो ये सारे कुछ मांगे हैं जो कि आप सभी को पहले से ही पता है, लेकिन अभी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जो नहीं आए हुए हैं वो भी क्या करिए कि घर पे बैठे हुए ही कम से कम ज़रूर सपोर्ट करिए।
अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे है, जो बच्चे सभी जंतर मंतर आए हुए हैं, इतना ज़्यादा मेहनत किए हुए हैं, इनका परिणाम अभी तक क्या मिला है, ये सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद दूसरे टॉपिक पे हम चलेंगे। तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि जो यहाँ पे सरकार के द्वारा सबसे पहले तो Defence में इतना लेट आज तक कभी नहीं हुआ था, जो कि अभी आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और Defence में हम भी बहुत बार एग्ज़ाम दिए हुए हैं, कभी मेडिकल कभी तो रनिंग में बहुत सारे बार छटाए हुए हैं। लेकिन हाँ, जिस टाइम हम रिजल्ट एग्ज़ाम देते थे उस टाइम मात्र तीन दिन के अंदर मेरिट लिस्ट तक मिल जाता था। बच्चे को ये भी पता चल जाता था कि मेरा सिलेक्शन हो चुका है, अब सिर्फ उनको वेट करना रहता था मेरिट लिस्ट को लेकर। लेकिन अभी का जो दौर चल रहा है वो आप लोग देख सकते हैं कि पहली बार ऐसा हुआ है कि air force का एग्ज़ाम ले लिया गया है और छः मंथ तक छः मंथ तक अभी तक रिजल्ट उनका नहीं दिया गया है। आप लोग समझ सकते हैं कि Defence मीन्स जोश, ठीक है। आप सभी को पता है कि Defence में जैसे ही आप लोग जाने की इच्छा रखते हैं तो उनके लिए बहुत सारे जोश चाहिए। और आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि Defence का जो एज है उसको लिमिट करके रखा हुआ है, क्योंकि जो Defence में स्टूडेंट जाते हैं उनके अंदर एक जो एज होता है वो लिमिटेशन तक उनके अंदर जोश होता है, इसीलिए इनका एज फिक्स करके रखते हैं। ऐसे में अगर स्टूडेंट यहाँ पे रिजल्ट को लेकर इंतज़ार करते करते ही अपना जोश खो बैठे तो आप लोग सोच सकते हैं कि देश का आगे क्या होने वाला है। तो इसीलिए ये वीडियो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, सभी जुड़िए और दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करिए। अब जो हम बात करते हैं मेन जो इम्पोर्टेंट है जो कि आर्मी, ये तो air force का हो गया। आर्मी की अगर बात करें, Navy का बात करें तो इनका तो आर्मी का तो रिक्रूटमेंट ही नहीं आ रहा है, बहुत दिन से रैली ही नहीं आ रहा है, जिसमें बहुत सारे बच्चे जो अपना दौड़ अच्छे से बनाए हुए हैं और उनका बैठे बैठे दौड़ खत्म हो गया। बहुत सारे तो घर में गाली भी सुन रहे हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं कि किस प्रकार अभी दौड़ है, देश का क्या हाल बन चुका है। अब ऐसे में जो ऐसा सिचुएशन पैदा हो गया जिसके कारण सभी बच्चों को protest करना मजबूरी पड़ गया। अब ऐसे में जो protest अभी चल रहे हैं, ठीक है, इनमें से क्या परिणाम निकला है अभी तक आप लोग देख सकते हैं कि तीन बज चुके हैं, ठीक है। और जैसा कि हमने पहले वीडियो में भी बताए थे कि तीन बजे तक जो मंत्री लोग हैं वो आने वाले हैं, तो अभी थोड़ा देर और वेट कर लेते हैं, अगर आ गए तो ठीक है, नहीं आए तो अभी तक का ये परिणाम रहा कि देखिए जितने भी जो नेताएं लोग हैं, ठीक है, जितने भी मिनिस्टर्स हैं, सभी को इस aandolan के बारे में अच्छे से समझ में आ चुका है। कुछ तो वहाँ पे आ भी रहे हैं और कुछ घर पे बैठे हुए ही ऑफिस से ही देख रहे हैं। तो ऐसे में नहीं होने वाला है। जिस प्रकार स्टूडेंट हैं, हम सब का यही मांग है कि जब तक मेरी मांगें पूरी नहीं तब तक मैं वापस नहीं, ठीक है, जब तक मेरी मांगें वहाँ पे पूरी नहीं की जाएगी तब तक हम लोग वापस नहीं जाएंगे।
तो ऐसे में यहाँ पे सरकार, ठीक है, छात्रों की आवाज़ सुनेगी या नहीं, ये इम्पोर्टेंट है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि अभी वेट कर लेते हैं, तीन बजे तक देखते हैं, उसके बाद नेक्स्ट जो यहाँ पे है उस कंडीशन को, उस परिस्थिति को देखते हुए आगे का स्टेप हम यहाँ पे लेने वाले हैं हम सब मिलके। तो आप सबसे बस यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग साथ दीजिए और वीडियो को शेयर करिए ताकि हम सभी एक हो सके। अब देखिए अभी तक का जो परिणाम हुआ है, अभी तक का जो पॉजिटिवली परिणाम है, हम लोग शांतिपूर्वक बहुत अच्छे से वहाँ पे जो प्रदर्शन है वो कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं। और जो भी अच्छे न्यूज़ चैनल वाले हैं, ऐसे देखिए फालतू का न्यूज़ लेके आते हैं, लेकिन जो भी अच्छे न्यूज़ चैनल वाले हैं बिल्कुल अपना एक भी वहाँ पे अच्छे न्यूज़ नहीं दिखा रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा गलत बात है, जो कि अच्छे अच्छे जो भी न्यूज़ चैनल वाले हैं उनको आना चाहिए था, क्योंकि उनके द्वारा ही सरकार तक मांग जाने वाली है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को इतना बार आप लोग शेयर करिए कि जितने भी न्यूज़ वाले हैं उन उन तक पहुंच सके और उनसे सरकार तक मांग पहुंच सके। तो जैसे ही अपडेट मिलती है तो तीन बजे, साढ़े तीन बजे के बाद हम फिर से लाइव उस टाइम आने वाले हैं। तब तक क्या करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ताकि लाइव जैसे ही आएंगे आप सभी को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल सके। आप सभी को पहले से ये पता होना चाहिए Defence मीन्स जुनून, ठीक है। और जब एक बार हम यहाँ पे आंदोलन में उतर चुके हैं, ठीक है, आंदोलन में घुस चुके हैं, तो जब तक इसका रिजल्ट नहीं आएगा तब तक तो हम सब वापस भी नहीं जाएंगे, ये निश्चित है। और वैसे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि जो नहीं घर पे आए हुए हैं वो कम से कम घर पे बैठे हुए भी सपोर्ट कीजिए। और घर पे बैठने से अब कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि देश का जो स्थिति हो चुका है उसमें से क्या करना है, आप सभी को यहाँ पे साथ देना है। सभी मिलजुल कर यहाँ पे काम करने वाले हैं। और देखिए बहुत सारे अच्छे खासे स्टूडेंट लाखों में आए हुए भी हैं, ठीक है। अगर आप सभी आ जाते तो सोच लीजिए कि यहाँ का क्या स्थिति रहता, ठीक है, आप लोग खुद अनुमान लगा सकते हैं। तो आप सबसे ये भी रिक्वेस्ट है कि जो भी आसपास हैं वो बिल्कुल किसी भी हाल में आ जाइए। जिनको लगता है कि लास्टली अगर वो नहीं आ सकते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, ताकि इससे जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले हम आप तक लेते आएंगे। और जो भी अपडेट मिलती है, जो भी नेता लोग आते हैं, जो भी मंत्री लोग आते हैं, ठीक है, तो उनसे जो भी यहाँ पे सुनने को मिलता है या आगे का क्या स्टेप रखा जाए, ये हम आप सबके भी ज़रूर लेकर आएंगे। और आप सबसे भी ये रिक्वेस्ट है कि अपना अपना राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आगे का क्या स्टेप लिया जाए, ठीक है, आगे क्या किया जाए, तो ये इम्पोर्टेंट है। तो आप सभी ज़रूर कमेंट लिखिए। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।